हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका uttarakhand Bhumi Classes में। आज की वीडियो में बात करने वाले हैं आपका प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर का सीरीज चल रहा था, जो कि आपका अभी पार्ट फोर रहने वाला आपका यहाँ पे है। इससे पहले आपके तीन पार्ट अपलोड किए जा चुके हैं, जिन्होंने नहीं देखे हैं प्लेलिस्ट में जाके आप लोग देख सकते हैं। वहां पे आपका लैब असिस्टेंट और फॉरेस्टर के लिए आपका प्रीवियस ईयर पेपर का सेट यहाँ पे चल रहा है। तो ये एग्जाम पेपर यहीं पे आप समाप्त हो जाएगा आज आपका। अब देखिए, इससे पहले बात कर लेते हैं थोड़ा यूके ट्रिपल एससी का अपडेट के बारे में। तो देखिए, यूके ट्रिपल एससी ने अपडेट ये दिया हुआ है, लास्ट ऑफिशियल अपडेट कल की डेट में यहाँ पे यह आई हुई है कि जो आपका अप्रैल तक है वहां पे आपका रिजल्ट आने वाला है दूरसंचार का, साथ ही आपका मत्स्य निरीक्षक का, वाहन चालक का और एक वैकेंसी और है, तो उसका आपका यहाँ पे रिजल्ट अप्रैल तक आने वाला है, ये वहां पे दिया हुआ है। तो वहां पे एग्जाम कराने की कोई भी बात अभी नहीं की गई कल के नोटिफिकेशन में। तो आप मान के चलिए मार्च जो बोला गया था पहले, वहां पे अभी मार्च में लगभग लगभग नाइन्टी परसेंट की आपका एग्जाम नहीं होने वाला है फॉरेस्टर का। और साथ ही बात करें यहाँ पे आपका लैब असिस्टेंट का, तो लैब असिस्टेंट का आपका सात मई को कंफर्म है एग्जाम। यहाँ पे आपको तैयारी अच्छे से करना स्टार्ट कर देना है, काफी टाइम हो चुका है, जल्दी इसके फॉर्म आपको देखने को मिलेंगे। लगभग लगभग जहां तक है आपका फरवरी लास्ट या मार्च फर्स्ट वीक में आपको इसके फॉर्म देखने को मिल जाएंगे। नए अभ्यर्थी भी इसमें शामिल हो सकते हैं, तो वन दरोगा वाले भी इसको जरूर से अप्लाई करें, साथ ही दूरसंचार हेड कांस्टेबल वाले भी इसको अप्लाई कर सकते हैं। सात मई को इसका एग्जाम आपका कंफर्म होने वाला है। अब बात करेंगे कि आपका जो फॉरेस्टर का एग्जाम है वो कब तक हो सकता है, वन दरोगा का एग्जाम कब तक हो सकता है। तो यहाँ पे देखिए अप्रैल में रिजल्ट आने के बाद ही यहाँ पे मुमकिन है आप लोगों का एग्जाम करवाना है, क्योंकि देखिए उस टाइम पे आपका अगर मार्च में करवाते तो यहाँ पे यूकेपीएससी भी उस टाइम पे एग्जाम करवा रही है, साथ ही बोर्ड एग्जाम भी आपके चल रहे हैं, तो उसी हिसाब से यहाँ पे मार्च में होना संभव नहीं है। तो अप्रैल या मई में तक आपका ये एग्जाम जा सकता है। एग्जाम होना कंफर्म है, तो आपको तैयारी करते रहना है, आपके पास थोड़ा टाइम यहाँ पे और मिल चुका है। तो बात करेंगे अभी देखिए 75 नंबर क्वेश्चन पे यहाँ पे, तो डीएनए का यहाँ पे फुल फॉर्म आपसे पूछा जा रहा है, पूर्ण रूप में पूछा जा रहा है। तो सभी को पता होगा डीऑक्सी राइबोज न्यूक्लिक एसिड आपका इसका नाम होता है। ऐसे अगर आरएनए की बात करें तो यहाँ पे आपका राइबोज न्यूक्लिक एसिड इसका आपका नाम होता है। 76 नंबर क्वेश्चन आपको दिया हुआ है, कौन सी संरक्षण विधि जीवित प्रयोगशालाओं के रूप में कार्य करती है? तो जैवमंडल नीचे इसका बी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए पर्यावरण से काफी क्वेश्चन यहाँ पे बने हुए हैं। उसके बाद 77 नंबर क्वेश्चन है, पन्ना जैवमंडल नीचे कहाँ स्थित है ये पूछा जा रहा है। तो मध्य प्रदेश में ये आपका एमपी में आपका ये है यहाँ पे। अभी देखिए इससे पहले आपका पर्यावरण के तीन या चार वीडियो आपको वहां पे प्लेलिस्ट में ही देखने को मिल जाएंगी। वहां पे मैंने आपको जो महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण यहाँ पे जैवमंडल नीचे थे वो आपको बताए हुए थे, तो वो आपको देख लेने हैं, वहां से आपका क्वेश्चन बनने के चांसेस पूरे रहने वाले हैं। तो ये दोनों के लिए काफी महत्वपूर्ण रहने वाला है, आपका लैब असिस्टेंट और साथ में आपका फॉरेस्टर के लिए। उसके बाद देखिए 78 नंबर यहाँ पे ड्रॉप किया हुआ था। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, यहाँ पे देखिए आपका कार्बन के अधूरे दहन के परिणाम स्वरूप कौन सी गैस उत्पन्न होती है पूछा जा रहा है। तो देखिए यहाँ पे आपको अच्छे से देखना है, अधूरे दहन की बात की जा रही है, तो जब अधूरा दहन होता है तो वहां पे सीओ आपका कार्बन मोनोऑक्साइड यहाँ पे निकलती है। अगर बात करें पूर्ण दहन की तो देखिए यहाँ पे आपका अगर पूर्ण दहन होता है तो लगभग आपका मैक्सिमम आपका CO2 ही यहाँ पे निकलती है। तो आपको दोनों याद रखना है, कार्बन मोनोऑक्साइड अगर बात करें यहाँ पे आपका अर्ध दहन की या फिर आपका अधूरे दहन की, पूर्ण दहन की बात करें तो CO2 का आपको याद रखना है कार्बन डाइऑक्साइड।
अगला क्वेश्चन आपके पास है यहाँ पे देखिए अमीनो मीथेन यहाँ पे, फिर यहाँ पे दिया हुआ है डैश के साथ अल्कोहली अमोनिया से अभिक्रिया से प्राप्त होता है, तो बी ऑप्शन इसका राइट आंसर है सी एच थ्री आई यहाँ पे। अब बहुलक बेंजीन डैश से प्राप्त किया जाता है तो इथाइल से किया जाता है, आप सभी लोगों को इसका पता होगा, काफी आसान सा क्वेश्चन है और बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा गया है। अगला क्वेश्चन है यहाँ पे आपका घ्राण संकेतक यहाँ पर से कौन सा है पूछा जा रहा है, तो यहाँ पे डी ऑप्शन है यहाँ पे आपका लॉन्ग, इसका आंसर आपका हो जाएगा। 83 की बात करें तो यहाँ पे देखिए आपका विस्थापन में परिवर्तन और उस समय अंतराल के बीच का अनुपात जिसमें विस्थापन होता है उसको क्या बोलते हैं, तो औसत वेग उसको बोला जाता है। बात करें वेग की तो वेग का डेफिनेशन आपका होता है यहाँ पे विस्थापन अपॉन आपका टाइम होता है, तो यहाँ पे आपका ये आपका इसका फॉर्मूला बन सकता है। यहाँ पे आपका डायरेक्ट से फॉर्मूला भी पूछा सकता है या फिर आपका यहाँ पे इसका यूनिट भी पूछा सकता है, तो विस्थापन का मीटर हो जाएगा और मीटर पर सेकंड इसका आपका हो जाएगा यहाँ पे यूनिट की बात करें तो, तो ये भी आपका पूछा जा सकता है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, यहाँ पे देखिए आपका निम्नलिखित में से कौन सा उदाहरण आवर्ती गति को निरूपित करता है, तो आवर्ती गति के बारे में आपको पूछा जा रहा है, तो ऑप्शन ए ही इसका राइट आंसर है। देखिए अपने द्रव्यमान के केंद्र के चारों ओर घूमता एक हाइड्रोजन अणु, तो यहाँ पे ये आपका क्या दिखाएगा, आवर्ती गति को दिखाएगा। डायरेक्ट आपसे आवर्ती गति का यहाँ पे डेफिनेशन भी पूछा जा सकता है। 85 की बात करें तो यहाँ पे देखिए वृत्ताकार पथ पर गतिमान पिंड पर कार्यरत, अब देखिए यहाँ पे अपकेंद्री बल की दिशा पूछी जा रही है, तो देखिए अपकेंद्र बल कहाँ लगता है, आपका केंद्र से दूर की ओर लगता है। जब मैंने आपको यहाँ पे फिजिक्स के पूरा टॉपिक वाइज यहाँ पे चैप्टर वाइज पूरा यहाँ पे कराया हुआ था थ्योरी, तो वहां पे आपको देख सकते थे, वहां पे अपकेंद्र बल के एग्जाम्पल भी बहुत बार पूछे जाता है। यहाँ पे कुछ अलग तरीके से पूछा गया है कि ये बल की दिशा क्या होती है। तो यहाँ पे अपकेंद्र बल की बात करें तो यहाँ पे इसकी दिशा क्या होती है, आपकी केंद्र से दूर होती है। अभी ऐसी बात करेंगे अगर अभिकेंद्र बल के बारे में आपसे पूछ लेता तो अभिकेंद्र बल की दिशा आपकी क्या होती है, यहाँ पे केंद्र की ओर को यहाँ पे होती है। तो ये चीजें आपकी है। तो यहाँ पे अगला बात करते हैं, यहाँ पे देखिए आपका इसके एग्जाम्पल भी आपको देखने को मिल सकते हैं, यहाँ पे बहुत बार एग्जाम्पल यहाँ पे पूछा जाता है। 86 नंबर है यहाँ पे, पृथ्वी की सतह पर गुरुत्वाकर्षण बल का सबसे अधिक कहाँ पे मान होता है उसका ये पूछा जा रहा है। तो ध्रुवों पर यहाँ पे आपका गुरुत्वाकर्षण बल सबसे मैक्सिमम रहता है। बात करें कम कहाँ पे रहता है तो भूमध्य रेखा पे सबसे मिनिमम आपका रहता है। तो मैक्सिमम ध्रुवों पर और मिनिमम आपका भूमध्य रेखा पे। अगला क्वेश्चन यहाँ पे ड्रॉप किया हुआ था। अब बात करेंगे 88 नंबर क्वेश्चन की, तो 88 नंबर क्वेश्चन में आपको दिया है C two H five O H का आईयूपीएसी नाम आपसे पूछ लिया था, तो एथेनॉल होता है। एक आसान सा था, बहुत लोग जो नहीं पढ़ के भी गए होंगे वो भी इसको कर सकते थे। तो आईयूपीएसी भी आपको टच करते हुए चलना है, यहाँ पे से आपका सिंपल सा एक क्वेश्चन बनने की उम्मीद पूरी की जा सकती है। 89 की बात करें तो यहाँ पे देखिए आपका पेप्सिन एंजाइम की क्रिया को सुविधाजनक बनाने के लिए आमाशय में निम्नलिखित में से कौन सा अम्ल यहाँ पे उत्पन्न किया जाता है, तो कौन सा अम्ल वहां पे उत्पन्न होता है, तो HCl वहां पे होता है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड आपका होता है। ये भी मैंने आपको बायोलॉजी की क्लासेस में पूरा बता रखा है कहाँ पे कौन सा एसिड होता है और कौन सा हार्मोन कहाँ पे उत्सर्जित होता है और किस लिए उसका यूज होता है। हार्मोन का यहाँ पे इससे पहले पूछा भी गया था, इससे पहले एक क्वेश्चन यहाँ पे मिल रहा था कि दूध के स्राव में कौन सा हार्मोन यहाँ पे सहायक होता है, तो वो भी आपको देख लेना है उसके पहले आपका। अब बात करेंगे 90 आपका देखिए 90 नंबर है, 3 प्रोटॉन 4 न्यूट्रॉन और 3 इलेक्ट्रॉन वाले परमाणु का द्रव्यमान संख्या आपसे पूछी जा रही है। तो देखिए द्रव्यमान संख्या आपका क्या होता है, मतलब आपका परमाणु भार आपसे पूछा जा रहा है, तो परमाणु भार आपका होता है न्यूट्रॉनों की संख्या प्लस आपका प्रोटॉनों की संख्या। तो P प्लस एन आपका होता है यहाँ पे, तो P आपको दिया हुआ है यहाँ पे आपका थ्री और न्यूट्रॉन की संख्या आपको फोर दी हुई है, तो थ्री प्लस फोर की बात करें तो यहाँ पे सेवन आपका राइट आंसर हो जाएगा, जो कि आपका यहाँ पे डी ऑप्शन में दिया हुआ है। 91 नंबर क्वेश्चन आपको दिया हुआ है, निम्नलिखित में से कौन सा धातुओं के शोधन के लिए नियोजित नहीं किया जाता है? तो निक्षालन है यहाँ पे आपका, देखिए ए ऑप्शन इसका आपका राइट आंसर हो जाएगा। केमिस्ट्री का आपका ये क्वेश्चन है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, आप देखिए निम्नलिखित में से ऊर्जा का अक्षय स्रोत का उदाहरण कौन सा है पूछा जा रहा है, तो सौर है यहाँ पे आपका सोलर, सी ऑप्शन इसका आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए आपका सिंपल सा क्वेश्चन है यहाँ पे, एक डैश में यांत्रिक ऊर्जा के उपयोग चुंबकीय क्षेत्र में चालक को घुमाने के लिए किया जाता है ताकि बिजली का उत्पादन किया जा सके, किस जिसका उपयोग करके मुख्य रूप से उद्योगों में किया जाता है। तो देखिए आपसे पूछा जा रहा है यहाँ पे जो आपका जो आपका है यहाँ पे यांत्रिक ऊर्जा से आपका विद्युत ऊर्जा कैसे उत्पन्न किया जा सकता है, मैकेनिकल से आपका इलेक्ट्रिक पूछा जा रहा है, तो अभी सब लोगों को पता है कि विद्युत जनित आपका होता है, यांत्रिक से आपका आपका किस पे चेंज करता है, आपका विद्युत में आपका चेंज कर देता है। 94 की बात करें तो यहाँ पे देखिए आपका बांध स्थानीय समुद्र जीवन को कैसे प्रभावित करते हैं पूछा जा रहा है, तो बी ऑप्शन इसका राइट आंसर है। एनवायरमेंट से क्वेश्चन पूछा गया है, स्थानीय जलीय जीवों को नष्ट कर देता है आपका, तो यहाँ पे आपका बी ऑप्शन इसका आपका राइट आंसर हो जाएगा। 95 की बात करें तो यहाँ पे देखिए आपका प्रणाली की कुल यांत्रिक ऊर्जा तब ही संरक्षित रहती है जब उस पर कार्य करने वाले सभी बल यहाँ पे क्या होते हैं, संरक्षित होते हैं, तो बी ऑप्शन इसका आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला है आपका अल्कोहल और कार्बोक्सिलिक अम्ल के बीच अभिक्रिया से आपका क्या होता है, तो एस्टर होता है। इसका आपका डायरेक्ट पूछा भी जाता है, ये क्वेश्चन उल्टा भी पूछा जाता है कि एस्टर कैसे बनता है, तो अल्कोहल प्लस कार्बोक्सिलिक अम्ल यहाँ पे आपका लगता है। 97 की बात करते हैं, यहाँ पे देखिए 97 नंबर क्वेश्चन आपको दिया है, निम्नलिखित में से किसमें जड़ें नाइट्रोजन स्थिरीकरण में शामिल होती हैं, तो यहाँ पे देखिए साइकेस, यहाँ पे डी ऑप्शन इसका आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला आपके पास किस मिट्टी को रेगर मृदा के नाम से आपका जाना जाता है, तो काली मिट्टी को आपका जाना जाता है, ये भी आपका एनवायरमेंट से ही क्वेश्चन यहाँ पे बना हुआ है। 99 की बात करें तो बंगाल के आतंक का कारण क्या था यहाँ पे, तो जलकुंभी का पौधा यहाँ पे भी, ये काफी पॉपुलर क्वेश्चन है, बहुत बार क्वेश्चन देखने को मिलता है आपको। अब यहाँ पे अंतिम क्वेश्चन यहाँ पे इस पेपर का आपका बचा हुआ है, यहाँ पे देखिए आधुनिक आवर्त सारणी के समूह पंद्रह के तत्वों के साथ अपमिश्रित सिलिकॉन यहाँ पे क्या बनाता है, तो देखिए आपका सिलिकॉन क्या है, आपका अर्धचालक है। पंद्रह की बात कर दी तो यहाँ पे आपका देखिए पंद्रह तेरह और पंद्रह होता है, यहाँ पे पंद्रह के साथ मिलाएगा तो एन टाइप का बनता है, तेरह के साथ मिलाएगा तो आपका यहाँ पे क्या बनता है, पी टाइप का बनता है। और यहाँ पे सिलिकॉन क्या हो गया आपका अर्धचालक हो गया। और उसके बाद बात करें यहाँ पे देखिए इस पे आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि एन प्रकार के अर्धचालक में जो आपका इलेक्ट्रिक चलती है वो कैसे हो जाता है, कैसे जनरेट होती है, तो वहां पे आपका इलेक्ट्रॉन की हेल्प से होती है। और अगर बात करें यहाँ पे पी टाइप में तो वहां पे आपका होल के मदद से यहाँ पे होती है। तो ये चीजें हैं आपका, आपका इसमें आपका देखिए हंड्रेड क्वेश्चन खत्म हो चुके हैं। साथ ही इसी से आपका सेमीकंडक्टर से एक क्वेश्चन और बना था इसी पेपर में, वो आपसे पूछा गया था कि आपका यहाँ पे बैंड का पूछा गया था कि किसमें आपका कितना बैंड रहता है, अर्धचालक का वहां पे दिया हुआ था। तो ये चीज यहाँ पे बन रही है। देखिए क्वेश्चन यहाँ पे काफी रिपीट हो रहे हैं, एक एक चैप्टर से दो दो क्वेश्चन भी यहाँ पे पूछे जा रहे हैं। अब उस टाइम पे ऐसा इसलिए हुआ था क्योंकि वहां पे देखिए आपका अट्ठारह पेपर यहाँ पे बने हुए थे टोटल, और यहाँ पे देखिए अठारह सौ क्वेश्चन आपका मतलब टोटल यहाँ पे बने हुए थे। तो क्वेश्चन रिपीट होना थोड़ा सा वहां पे बनता है क्योंकि इतने क्वेश्चन नौवीं और दसवीं की साइंस से यहाँ पे नहीं बन सकते, अठारह सौ क्वेश्चन काफी ज्यादा हो जाते हैं। इसीलिए यहाँ पे उस टाइम पे एनवायरनमेंट काफी ज्यादा मात्रा में यहाँ पे पूछी गई थी। तो इस बार आपका सिंगल पेपर होने वाला है, एक ही शिफ्ट में आपका पेपर रहने वाला है, तो हंड्रेड क्वेश्चन ही बनेंगे। तो यहाँ पे आपके साइंस के क्वेश्चन कुछ ज्यादा पूछने की ज्यादा उम्मीद है, तो आपको एनवायरनमेंट भी पढ़ना है लेकिन यहाँ पे साइंस पे ज्यादा फोकस करना है। तो इस वीडियो में बस इतना ही। अभी इसके अगले वीडियो में यहाँ पे अगली डेट के यहाँ पे हंड्रेड क्वेश्चन आपको दे दिए जाएंगे। तो यहाँ पे देखिए आपको Telegram group को ज्वाइन कर लेना है, साथ ही आपको यहाँ पे चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर ले, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। फिर मिलता है अगली वीडियो में। Thank you so much.